सो दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Bihar board के number one channel education by Gupta top channel पे। सो दोस्तों जैसा कि आप सभी जानते हैं कल है geography का पेपर, ऐसे में आज के इस क्लास में लेके आए हैं क्लास 12 geography यानी कि भूगोल के viral paper जो कि आपकी बोर्ड परीक्षा में सीधे प्रश्न पूछे जाएंगे। तो चलिए दोस्तों बिना देरी करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। जो भी स्टूडेंट इस वीडियो को देख रहे हैं वीडियो को शुरू से लेके आखिरी तक जरूर देखें, कोशिश करें कि सारे प्रश्न को याद कर सके, क्योंकि सारे प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न कई बार बोर्ड परीक्षा में पूछे गए प्रश्न हैं, इसलिए सही प्रश्न को आप लोग अच्छी तरह से याद कर ले। तो चलिए दोस्तों एक एक करके सारे प्रश्न को देखते हैं। इससे पहले आप लोग इस वीडियो को लाइक नहीं किए तो एक लाइक कर दीजिए, साथ ही इस वीडियो को अपने व्हाट्सएप ग्रुप फेसबुक ग्रुप में भी शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। सो दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों सही प्रश्न को अच्छी तरह से देखेंगे, आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक जरूर देखें, कोशिश करें कि हर एक प्रश्न को अच्छी तरह से याद कर सके। तो आपकी स्क्रीन पर आपका पहला प्रश्न है, किस पर्वत पर ऊटी पर्यटक केंद्र अवस्थित है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है किस पर्वत पर ऊटी पर्यटक केंद्र अवस्थित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, नीलगिरी पर अवस्थित है। तो दोस्तों एक का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, दोनों प्रश्न है, किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है किस नगरीय क्षेत्र में प्रवासी जनसंख्या का अंश सर्वाधिक है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है मुंबई। तो दोस्तों दो का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, तीन प्रश्न है, जल अभाव वाले क्षेत्रों में किस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है जल अभाव वाले क्षेत्रों में किस प्रकार की बस्तियां पाई जाती है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, प्रकीर्णन बस्तियां पाई जाती है। तो तीन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, चार प्रश्न है, खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है खरीफ फसल की कृषि ऋतु क्या है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, जून से सितंबर। तो दोस्तों चार का राइट आंसर ऑप्शन डी इसका करेक्ट आंसर है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, पांचवें प्रश्न खड़ा है कि ब्राजील के कॉफी बागान को क्या कहा जाता है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है ब्राजील के कॉफी बागान को क्या कहा जाता है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन ए है फेजेंडा कहा जाता है। तो दोस्तों पांच का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, छह प्रश्न कह रहा है कि बिस्कुट उद्योग किस प्रकार के उद्योग से संबंधित है? सो दोस्तों आपसे एग्जाम पूछ सकता है बिस्कुट उद्योग किस प्रकार के उद्योग से संबंधित है। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, उपभोक्ता उद्योग से संबंधित है। तो छह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं, सातवां प्रश्न करा है कि बाह्य स्रोतरीकरण सहायक है, किसके लिए सहायक है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, इनमें से सभी के लिए सहायक है। तो सात का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, आठवां प्रश्न है, बालाघाट मैंगनीज क्षेत्र किस राज्य में स्थित है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है बालाघाट मैंगनीज क्षेत्र किस स्टेट में स्थित है? इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन ए है, मध्य प्रदेश में स्थित है। तो आठ का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, नौ प्रश्न है, मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है मणिपाल सॉफ्टवेयर तकनीकी पार्क कहाँ है? इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन बी है, कर्नाटक में है। तो दोस्तों नौ का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों अभी तक इस वीडियो को शेयर नहीं किया तो शेयर कर दे ताकि और भी स्टूडेंट को हेल्प मिल सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखें तो आपके सामने आई बटन दिख रहा होगा, उस पर क्लिक करके और वीडियो देख सकते हैं, या चैनल पे बहुत सारे वीडियो मिल जाएगा, वहाँ से सारे वीडियो को देख सकते हैं। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो दसवें प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न कह रहा है कि नम निश्चयवाद से संबंधित कौन है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है नम निश्चयवाद से संबंधित कौन है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है, टेलर है। तो दोस्तों दस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। आप सभी को बोर्ड परीक्षा में ऑप्शन को सही से देख लेना है, उसके बाद ही आंसर गोला करना है। यहाँ पे जो ग्यारहवें प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन एक महाद्वीप में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन बी है, अफ्रीका में जनसंख्या वृद्धि सर्वाधिक है। तो दोस्तों ग्यारह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। सो दोस्तों आप सभी का जो बोर्ड परीक्षा शुरू होगा, जो चालू होगा, उससे 10 मिनट पहले आप लोग viral paper लेना चाहते हैं तो आप लोग टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक हम वीडियो के नीचे दे दिए हैं। या आपको टेलीग्राम पे जाना, आपको सर्च करना है Education by guptaji, वहाँ पे आ जाएगा और आप लोग आसानी से जुड़ सकते हैं। तो अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, जो बारहवें प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन सा एक तृतीय क्रियाकलाप है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन डी है, व्यापार। तो दोस्तों बारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, तेरह प्रश्न है, निम्नलिखित में वह कौन सा एक सबसे सस्ता परिवहन साधन है जो भारी सामान और लंबी दूरी के लिए प्रयुक्त है, यानी कि यूजफुल है? इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर है ऑप्शन हम बात करें तो सी इसका राइट आंसर है जल परिवहन। तो दोस्तों तेरह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं, चौदह प्रश्न है, निम्नलिखित में कौन राजधानी नगर है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में कौन राजधानी नगर है? इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है चंडीगढ़। तो दोस्तों चौदह का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए पंद्रह प्रश्न है, मानव भूगोल का जनक किसे कहा जाता है? इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन डी, इसका राइट आंसर है रेड जेल को कहा जाता है या रेड जेल को कहा जाता है। तो पंद्रह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सोलह प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा एक लॉ एक्स नहीं है? सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सा एक लॉ एक्स नहीं है? इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है एंथ्रासाइट। तो दोस्तों सोलह का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखिए सत्रह प्रश्न कह रहा है कि अधिवास की लघुत्तम इकाई है। इसका जो करेक्ट आंसर है ऑप्शन बी है पल्ली। तो दोस्तों सत्रह का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं अठारहवें प्रश्न है, भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाले सड़क हैं। सो आपसे एग्जाम पूछ सकते हैं भारत के चार महानगरों को जोड़ने वाले सड़क कौन है। नीचे चार ऑप्शन दिया, आप लोग इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट कीजिए। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन डी है स्वर्णिम चतुर्भुज मार्ग है। तो अठारह का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो उन्नीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित राज्यों में से किस एक में जनसंख्या का घनत्व सर्वाधिक है। इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर ऑप्शन ए है पश्चिम बंगाल में, जो कि सर्वाधिक है। तो उन्नीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं जो बीस नंबर प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है निम्नलिखित में से कौन सा भारत में पुरुष प्रवास का मुख्य कारण है। तो इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है काम और रोजगार। तो दोस्तों बीस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। सारे प्रश्न काफी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसलिए कोशिश करें कि हर एक प्रश्न को याद कर सके। इससे पहले का वीडियो आप लोग नहीं देखे हैं तो बहुत सारे वीडियो अपलोड हो चुका है, उसे भी जाके देख लीजिए। सो इस वीडियो को शेयर कर दे ताकि जो भी स्टूडेंट बोर्ड परीक्षा देंगे उनको भी हेल्प मिल सके। तो अगले प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं इक्कीस नंबर प्रश्न है, मानव विकास सूचांक में भारत के निम्नलिखित राज्यों में से किस एक की कोटि उच्चतम है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन ए है केरल की उच्चतम है। तो इक्कीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं बाईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में सर्वाधिक प्रदूषित नदी कौन सी है। तो इसका जो राइट आंसर है करेक्ट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर यमुना नदी है जो कि सर्वाधिक प्रदूषित नदी है। तो बाईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं तेईसवां प्रश्न है, दो देशों के मध्य व्यापार कहलाता है। सो आपसे एग्जाम पूछ सकता है दो देशों के मध्य व्यापार कहलाता है, क्या कहलाता है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन बी है अंतर्राष्ट्रीय व्यापार कहलाता है। तो तेईस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं चौबीसवें प्रश्न है, निम्न में से कौन सबसे महत्वपूर्ण जूट उत्पादक क्षेत्र है। इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है गंगा डेल्टा। तो दोस्तों चौबीस का राइट आंसर ऑप्शन बी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं पच्चीसवें प्रश्न है, रबी की फसल पैदा होती है। रबी की फसल पैदा होती है, आप लोग इसका आंसर जानते हैं तो कमेंट कीजिए। इसका जो करेक्ट आंसर है राइट आंसर ऑप्शन ए है शीत ऋतु में होती है। तो पच्चीस का राइट आंसर ऑप्शन ए है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते हैं छब्बीस नंबर प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन एक ऊर्जा का गैर परंपरागत स्रोत है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन डी है सौर ऊर्जा। तो दोस्तों छब्बीस का राइट आंसर ऑप्शन डी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देखते सत्ताईसवां प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा नगर नदी तट पर अवस्थित नहीं है। इसका जो राइट आंसर ऑप्शन सी है भोपाल है, जो कि नदी के तट पर अवस्थित नहीं है। तो सत्ताईस का राइट आंसर ऑप्शन सी है। अगला प्रश्न यहाँ पे देख सकते हैं अट्ठाईसवां प्रश्न कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा राज्य नरोला नाभिकीय ऊर्जा संयंत्र से संबंधित है। तो इसका जो राइट आंसर है ऑप्शन बी है उत्तर प्रदेश। तो दोस्तों अट्ठाईस का राइट आंसर ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है। तो दोस्तों आपको बता दें इस क्लास में क्लास ट्वेल्व हिंदी सॉरी geography के जो पेपर थे उसमें कुल यहाँ पे 28 ऑब्जेक्टिव प्रश्न थे। तो पहले से आपको कितने प्रश्न याद थे सही सही नी-, नीचे कमेंट कीजिए। वीडियो आपको पसंद आया हो, अच्छा लगा हो तो एक लाइक जरूर कर दीजिए, क्योंकि लाइक करने में एक रुपया भी नहीं लगता है। और इस वीडियो को शेयर कर दीजिए ताकि जो भी स्टूडेंट geography का एग्जाम देने वाले हैं उनको भी हेल्प मिल सके। सो दोस्तों आप लोग चैनल पे नए हो, चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह और सब्जेक्ट का वीडियो आपको मिलता रहे सबसे पहले। तो चलिए दोस्तों फिर मिलेंगे किसी और वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।